नमबर वन चानल के नमबर वन शो कच्चा चिठा में आप सभी का स्वागत है आपके साथ मैं हूँ सभी नातामंग देश मुक्र। याहू का बेटा इस वक्त हमास से लड़ने के लिए मौजूद क्यों नहीं है इसरेल में चल रहे इसी टकराब का फाइदा हमास और हिजबुल्ला ने उठाने का फैसला भी किया लेबनान में एक ऐसी मीटिंग हुई एक ऐसी बैठक हुई जिसके बाद इसरेल में एक बड़ जब गाजा में ताबर तोड बंबारी जा रही है इमारते डहाई जा रही है सेक्डो लोगों की जान रोस जा रही है जब इसराइल और लिबनान के बॉर्डर पर अंटी टैंक मिसाइल फाइर की जा रही है इसराइल के खुफिया डे तबहा किये जा रहे है जब अमेरिका से लेकर रूस और इरान से लेकर तुर्की तक इसराइल पर बहुत बड़े हमले की बात चल रही है जब पश्चिमेशिया की राजधानियों में इसराइल के खिलाफ हजारों लोग प्रदर्शन कर रहे हैं इसराइल के खिलाफ युद्ध का पूरा महौल बन चुका है तब इस मीटिंग ने नेतन याहू को खौफ से भर दिया है ये तीन लोग है घाजा की हकूमत चलाने वाले हमास के पॉलिटिकल ब्योरो के उप्रमू साहल अरूरी और साथ में फिलिस्तीन इस्लामिक जिहाद के महसचे जियाद नकाले और इन दोनों ने लिबनान की राजदानी बेरूत में जाकर हिजबुल्ला के चीफ हसन नसरल्ला से मुलाकात की है ये तस्वीर जारी होने के बाद दो लोग बहुत ज्यादा टेंशन में हैं घाजा और इस्राइल के बीट चल रहे युद्ध ने पूरे पश्चिमेशिया को तीसरे विश्वित के एपिसेंटर में तबदील कर दिया है और इसकी वज़ा से दो ताकत सबसे ज्यादा फिकर में डूबी हुई है पहले है इस्राइल के प्रधान मंत्री बेनियमिन नेतनियाहू और दूसरे हैं अमेरिका के राष्चपती जो बाइडन दोनों की टेंशन का मीटल लगतार रेड लाइन को पार कर रहा है इस तस्वीर को लेकर खौफ बहुत ज्यादा है क्योंकि गाजा में हो रही बंबारी के बाद हमास फिलस्तीन इस्लामिक जिहाद और हिजबुल्ला ने अलान कर दिया है कि जैसे ही इसराइल की फौज गाजा की जमीन पर पदम रखेगी वो ऐसा हमला करेंगे जिसकी गूज अमेरिका तक सुनाई देगी लेकिन क्या ये वाकि इतना वड़ा खत्रा है जिसे लेकर नेतनियाहू और बाइडन को डरना चाहिए इन तीनों के पीछे कौन है तो जवाब है कि इन तीनों फोर्स के पीछे इरान है जो इनको फंडिंग भी करता है इनको हत्यार भी देता है इनको ट्रेनिंग भी देता है और अब इसी ताकत के बल पर वो अमेरिका और इस्राइल दोनों को डरा रहे हैं हमास, फिलिस्तीन, इस्लामिक जिहाद और हिजबुल्ला इन तीनों ने अपने नए वीडियो जारी करने शुरू कर दिये है हमास ने ढोन अटाक का वीडियो दिखाया है जिससे तेलवीव और इस्राइल के कई बड़े शहरों पर हमले किये जा सकते हैं तो हिजबुल्ला ने लेवनान इस्राइल बॉर्डर पर कई हमले करके साबित कर दिया है कि इस्राइल की उत्तरी सीमा अब सुरक्षित नहीं बची है अगर घाजा पर ग्राउंड उपरेशन शुरू होने के बाद हमास, फिलिस्तीन और हिजबुल्ला ने एक साथ इस्राइल पर हमला किया तो इनको एक साथ रोकना इस्राइल के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा और तब अमेरिका की मदद लिए बिना हालात ऐसे बन सकते हैं कि ये तीनों फोर्स इस्राइल की सेना को रौंद कर आगे बढ़ जाए घाजा में हमास के लड़ाकों की तादाद 40 से 50 हजार के करीब है उत्तर की तरफ लिबनान में मिलिशिया इस्बुल्ला की तादाद 1 लाग से ज्यादा है इनके सामने इस्राइल में एक्टिव और रिजर्व फोर्स मिलाकर 6 लाग से ज्यादा सैनिक है ये आकले बताते हैं कि इस्राइल के पास 4 गुना ताकत है इस्राइल ने अपनी सेना का पूरी तरह से मोबिलाइजेशन कर लिया है लेकिन ये भी रिपोर्ट सामने आ रहे कि रिजर्व फोर्स की पूरी ट्रेनिंग अभी बाकी है इसके अलावा इस्डायल ये भी चाहता है कि पूरी तरह से हत्यारों का स्टॉक तैयार कर लिया जाए ताकि ग्राउंड इन्वेजन के बीच में गोले बारूत की कमी ना पड़े लेकिन हमास और हिजबुला के गुरिला युद में मुकाबला करने में फौच की तादाद से ज्यादा लड़ने का तरीका माइने रखेगा गाजा के अंदर लड़ाई आसान नहीं होगी ये हमास का इलाका है तो हिजबुला को सीरिया में आईस आईस के खिलाफ युद्ध लड़ने का नुभावें इसराइल के सामने संकट बड़ा है लेकिन उसे अमेरिका की मदद मिल रही है जिसके दो समुदरी बेड़े इस वक्त भूम अद्दे सागर में तैनात हैं और वहां से इसराइल को लगातार एर सपोर्ट मिलेगी क्योंकि अमेरिका के टार्गेट पर लिबनान बॉर्डर की तरफ हिजबुला के ठिकाने होंगे इस बीच संयुक्त राष्ट में इसराइल को लेकर एक बड़ा मोर्चा खुल गया है क्योंकि खुद यूएन के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने ऐसी बात कह दी है कि इसराइल ने उनका स्तीफा मांग लिया यूएन के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने कहा कि ये जानना जरूरी है कि हमास ने हमला अचानक नहीं किया फिलिस्तीन के लोग 56 वर्षों से घुटन वाले कबजे का सामना कर रहे हैं फिलिस्तीन के लोगों ने अपनी जमीन पर लगतार कबजा देखा है हिंसा देखी है, आर्थिक बरबादी देखी है अपने घरों को डहाय जाते देखा है इस वी बाद के राजनीतिक समधान के उमीद खत्म होती जा रही है फिलिस्तीन के लोगों की शिकायते हमास के हमलों को सही नहीं ठहरा सकती लेकिन इसके बदले में फिलिस्तीनी लोगों को सामुहिक सजा देना भी सही नहीं आफिक लिवलिद्टीनों को सफ़ी निकायते बाद को कि वी खत्म हरे है इसराइल और हमास की तक्कर में इस वक्ट दोनों तरफ के लोग हिंसा जहिल रहे हैं किसका रॉकेट और किसका बब, किसे टार्गेट बना रहा है इसकी फिक्र ना हमास को है और ना है इसराइल की सेना को साथ अक्तूबर को हमास के हमलों में इसराइल के करीब डेड़ हजार लोगों की मौत के बाद इस्राइल की लगातार चल रही बंबारी में 25 अक्तूबर तर 6,000 लोगों की मौत हो चुकी है इन में 5,000 से ज्यादा बच्चे हैं जबकि गायलों की तादाद 18,000 पहुँच चुकी है इन आकड़ों में उन लोगों की लाशे शामिल नहीं जो अब भी हजारों इमारतों के मलबे में दबी हुई है यहाँ इस्राइल की बंबारी में गिरी एक इमारत में कई लोग दब गए और इन में से एक को यहाँ जिन्दा निकालने की कोशिच जारी है रेस्क्यू उपरेशन रात में चल रहा है यहाँ बिजली नहीं है टॉर्च की मदद से लोगों की जान बचाई जा रही है यहाँ पसे एक शक्स को बचाते वक्त उसे बताया जा रहा है कि उसका परिवार निकाल लिया गया है ताकि वो होसला न खोई इस वक्ति का पैर किसी कंक्रीट के हिस्से के नीचे दबा है यहाँ ना कोई खास हौजार है ना कोई बड़ी मशीन लेकिन एक एक जान को बचाने की कोशिश जा रही है पूरी दुनिया में इसराइल से कहा जा रहा है कि वो बंबारी रोग दे लेकिन इसराइल ने तैकर लिया है कि जब तक गाजा से हमास का सफाया नहीं हो जाता उसकी बंबारी जारी रहेगी लेकिन दक्षिन इसराइल में युद्द का खौफ देखा जा सकता है हमास के रॉकेट हमलों के बाद यहाँ की सड़के खाली है लोग बाहर बहुत कम निकल रहे हैं पार्क से लेकर समुद्री किनारे सब कुछ विरान पड़ा है इसराइल और हमास के बीच चल रही जंग के बाद अब युद्द का बड़ा खत्रा मंडराता नजर आ रहा है